नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा सूखी खांसी के लिए आप लोग घर पर दवा कैसे बनाएं। तो ये अदरक है, अदरक जो है वो बहुत ही ज़्यादा काम में लिया जाता है। घर में आप लोगों को सामान्य तौर पर ये मिल जाता है। आप लोग अदरक में चाय को के साथ पीजिए, आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आप लोगों का जो वज़न है वो भी कम होगा अदरक पीने से, क्योंकि इस, ये ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है। अदरक की जो तासीर होती है वो गर्म होती है, शहद की तासीर गर्म होती है। अदरक में ऐसे बहुत सारे गुण होते हैं जो कि आप लोगों को हर बीमारी से लड़ने की जो ताकत है वो अदरक जो है वो आसानी से दे देता है। तो ऐसे ही है, अगर सूखी खांसी आ रही है आप लोगों को तो ये लौंग है, अदरक है और ये कटा हुआ नींबू है, ये पानी में डाल लें। तुलसी के पत्ते हैं, लौंग है, अदरक है, इन सभी को सबसे पहले आप लोग पानी में डाल लें। इन सभी के अपने अपने गुण हैं। जैसे लौंग की तासीर भी गर्म होती है तो जो khansi है, आप लोगों का जो गला है वो रुका हुआ है, वो साफ़ करने के लिए आप लोग लौंग जो है वो इस्तेमाल में ले सकते हैं। लौंग और तुलसी जो है वो आप लोगों के गले की जो खराश है वो हटाने के लिए काम में आती है। तुलसी के तो बहुत सारे गुण हैं, आप लोगों को पता ही है। ये शहद है, आप लोग कोई भी शहद जो है वो काम में ले सकते हैं। बाबा रामदेव जी वाला भी शहद जो है वो आप लोग काम में ले सकते हैं। मैंने बाबा रामदेव जी वाला शहद ही काम में लिया है। तो सबसे पहले इन सभी को आप लोगों को गर्म करना है और इतना उबालना है, जैसे आप अभी आपके सामने जो है इसमें दो गिलास पानी के हैं। ध्यान रहे जितना आप लोग पानी ले रहे हैं उसमें पानी की जो मात्रा है आप लोग दो गिलास ले सकते हैं और इनमें सभी में उबाल लें। ध्यान रखें जितना आप लोग पानी ले रहे हैं उससे जब एक चौथाई रह जाए तो ये औषधि बहुत ही अच्छी रहेगी। उबल कर जब एक चौथाई रह जाए या आधा रह जाएगा तब भी आप लोग जो है उस उसको काम में ले सकते हैं। ये देखिए पानी जो है वो उबल रहा है। ये सारे के सारे जो गुण हैं, जैसे अदरक के जो गुण हैं वो पानी में आ रहे हैं, तुलसी के जो गुण हैं वो भी पानी में आ रहे हैं। जो बचा हुआ पानी है वो हमारे काम का आएगा और जो बेकार का पानी है वो वाष्प बनकर उड़ रहा है। तो जो गुण है वो नीचे बैठ जाते हैं, जो अशुद्धियां हैं वो ऊपर आ जाती हैं। तो वैसे ही है पानी के अंदर सारा का सारा गुण जो है वो अदरक का, लौंग का, तुलसी का, नींबू का आ जाएगा पानी के अंदर। इस पानी को आप लोग अलग निकाल लें, एक बर्तन के अंदर अलग निकाल लें। उसके बाद में आप लोग शहद को थोड़ा सा गर्म कर लें, पिघला लें। अगर जम चुका है सर्दी के अंदर तो आप लोग उसको थोड़ा सा मेल्ट कर लें, उबाले नहीं, ध्यान रखना।
सूखी खांसी के लिए मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है, मुलेठी जो है वो आप लोग काम में ले सकते हैं। मुलेठी गले की जो खराश है वो जल्दी ही दूर कर देता है, आप लोग उसको काम में ले सकते हैं। इस पानी को आप लोग किसी बर्तन में निकाल लें। देखिए मैंने इस इस पानी को बर्तन में निकाल लिया है। इस पानी के अंदर सारे के सारे गुण जो हैं वो तुलसी के हैं, नीम के हैं, नींबू के हैं और अदरक के हैं। तो ये पानी के अंदर इनके गुण आ चुके हैं। अब आप लोगों को जो शहद है वो आप लोगों को थोड़ा सा मेल्ट करना है। ध्यान रखिए उबालना नहीं है, आप लोगों को इसको मेल्ट करना है। शहद की जो मात्रा होती है वो आप लोग ले सकते हैं, जैसे 200 ग्राम शहद जो है वो ले सकते हैं। ये गले की खराश को दूर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। इससे अच्छा जो है वो मैं ये कहूँगा कि गले के लिए कुछ नहीं है। तो आप लोग बच्चे को भी, अगर छोटा बच्चा है तो भी आप लोग जायफल और शहद चटा सकते हैं छोटे बच्चे को। जब अगर खांसी आ रही है बच्चे को या जुकाम होता है बच्चे को तो आप लोग शहद जो है वो बच्चे को चटवा सकते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा जो होता है वो इनसे होता है। देखिए मेल्ट हो चुका है ये। अब इस शहद को आप लोग इसमें मिला लें। जो पानी अभी हमने छन्नी से छाना है उस पानी में आप लोग इस शहद को मिला लें और ये आप लोगों की जो दवाई है वो तैयार हो गई है। ये खांसी के लिए जो दवाई है वो बहुत ही अच्छी है। मुलेठी आप लोग इसमें काम में ले सकते हैं अगर लेना चाहें तो, जो गले को मिठास जो है वो देने का काम करती है। इसको किसी अलग कांच की बोतल में निकाल लें और दिन में दो बार इसको काम में लें। दो दो चम्मच जो है वो इसकी आप लोग पिएं। आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा खांसी के अंदर। गले की खराश है तो भी आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा।